Hello friends, welcome to home food recipes. और Home Food Recipes में आज हम आपके लिए लेकर आए हैं chicken fried rice. तो आइए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं chicken fried rice. तो chicken fried rice के लिए हमें इन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी। यहाँ पर मैंने लिया है चिकन, उबले हुए राइस हैं ये, 3 तेज़ पत्ते, 6 लौंग, 10 काली मिर्च एंड 1 टीस्पून साबुत ज़ीरा, 1 teaspoon red chilli powder, 2 teaspoon coriander powder, 1 tablespoon grate किया हुआ गार्लिक, 1 टेबलस्पून सौंफ पाउडर, 1 बिग साइज अनियन जिसे मैंने बारीक स्लाइस कर लिया है, 2 ग्रीन चिलीज, तेल, 1 टोमेटो चॉप किया हुआ, 1 टेबलस्पून जिंजर, इसको भी ग्रेट कर लिया है, 1 teaspoon mix pickle, 1.5 teaspoon turmeric powder, salt हस्बे जायका और थोड़ा सा कोरिएंडर लीफ। तो फ्रेंड्स, ये chicken fried rice बहुत अच्छा बनता है और आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और जब आप ट्राई करें तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये आपको कैसा लगा। और मेरी इस रेसिपी को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और जो नए हैं और पहली बार मेरी इस वीडियो को सब्सक्राइब कर रहे हैं तो सब्सक्राइब के बराबर में जो बेल आइकन आता है उसको प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि मेरी आगे आने वाली जितनी भी नई recipes हैं उनकी नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स, आइए बनाना शुरू करते हैं chicken fried rice. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इस बर्तन में 3 टेबलस्पून ऑयल डाल दिया है। जब ये गर्म हो जाएगा तो हम इसमें सारे खड़े मसाले डाल देंगे। तो अब ये ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, इसमें मैं सारे खड़े मसाले डाल रही हूँ। और जब ये जीरा ब्राउन हो गया है तो अब इसमें हम ये प्याज डाल देंगे। इसमें हमने प्याज डाल दी है, इसको हम हल्का सा गोल्डन करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, प्याज हल्की सी गोल्डन हो गई है। अब इसमें हम ये ग्रेट किए हुए गार्लिक डाल देंगे और ये हमने दोनों जिंजर गार्लिक इसमें ऐड कर दिया है और इसको अच्छे से हमें आधा मिनट के लिए इसी तरह से फ्राई करेंगे प्याज के साथ हम। तो ये जिंजर और गार्लिक भी अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसमें सारे हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स ऐड कर देंगे। सौंफ डाल दिए हमने फ्रेंड्स। सौंफ से इसका जायका बहुत अच्छा हो जाता है, खुशबू बहुत अच्छी आती है सौंफ डालने से। और ये टर्मरिक पाउडर हमें ज़्यादा डालना है because यहाँ हम बॉइल्ड राइस का यूज़ कर रहे हैं तो उनमें हल्दी नहीं है, इसलिए हम थोड़ी ज़्यादा लेंगे ताकि कलर इसका अच्छा आए। और ये रेड चिली पाउडर हमने डाला है, तो रेड चिली पाउडर और अब इसमें सॉल्ट डाल देंगे। तो सॉल्ट और रेड चिली पाउडर अपने हिसाब से ऐड कीजिएगा, जितना आप खाते हैं नमक मिर्च उस हिसाब से। और इसमें थोड़ा सा हम पानी ऐड कर देंगे और इसको जब तक भूनेंगे जब तक कि इस मसाले का तेल ऊपर नहीं आ जाता है। तो फ्रेंड्स देखिए मसाला अच्छे से भून चुका है और तेल भी इसमें ऊपर आ गया है। तो यहाँ मैंने ये डिनर में चिकन बनाया था जिसका मैं यूज़ कर रही हूँ, इसमें ऑलरेडी नमक और मिर्च है। तो आप जब भी नमक और मिर्च डालें तो अपने बचे हुए ग्रेवी के हिसाब से डालें इसमें मसाले में। तो मैंने उसी के अकॉर्डिंग इसमें नमक और मिर्च डाला है जो मसाला भुन रहा है। अब मैं इसको इस मसाले में ऐड कर दूँगी चिकन को। तो यहाँ मैंने इसको ऐड कर दिया है और अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे दोनों मसालों को। तो फ्रेंड्स देखिए चिकन की जो ग्रेवी हमारे पास थी और जो हमने मसाला भुना था वो अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें मैं यहाँ मिक्स्ड पिकल मेरे पास है, इसको ऐड कर दूंगी इस मसाले में। आप चाहें तो कोई सा भी पिकल ले सकते हैं। इससे fried rice का जायका बहुत अच्छा हो जाता है, थोड़ा सा खट्टा सा फ्लेवर आ जाता है। और अब मैं इसमें डाल दूंगी ये टमाटोज़। ये मैं लास्ट में इसलिए ऐड कर रही हूँ ताकि चावलों के अंदर ये अलग अलग खिले खिले नज़र आएँ। और थोड़ी सी ग्रीन चिलीज इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स चिकन मसाला हमारा बिल्कुल रेडी है। अब हम चिकन मसाले की लेयर लगाएंगे और राइस की। तो यहाँ मैंने एक बर्तन लिया है, उसको गर्म कर लिया है और इसमें हल्का सा मैंने ऑयल डाल दिया है ताकि ये ऑयल से क्या होगा कि हमारे जो चावल हैं वो चिपकेंगे नहीं। अब हम पहले मसाले की लेयर लगाएंगे और अब इसके ऊपर ये राइस डाल देंगे, इसकी लेयर लगाएंगे। और इसी तरह से हम चिकन मसाले की और राइस की लेयर लगाते जाएंगे। तो फ्रेंड्स देखिए हमने राइस की और चिकन मसाले की लेयर अच्छे से इसमें लगा दी है। अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा स्प्रिंकल करूँगी कोरिएंडर लीव्स और थोड़ी सी ग्रीन चिलीज और ढक्कन लगाकर मैं 2 मिनट के लिए इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर रख दूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे से हमारे ये chicken fried rice बनकर तैयार हुए हैं। और फ्रेंड्स इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। And thanks for watching my video. और इंशाल्लाह मैं फिर आऊँगी एक नई रेसिपी के साथ Home Food Recipes में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।